गुजरात दंगे को 20 वर्ष बीत चुके हैं, लेकिन आज भी समय समय पर इसका जिन किसी न किसी द्वार से बाहर आता रहता है। शायद इसलिए क्योंकि अदालतें फाइलों पर लगी अन्याय की धूल हटा रही हैं। नमस्कार, मैं हूं जयेश और आप देख रहे हैं the pamphlet. गुरुवार 20 अप्रैल को अहमदाबाद की विशेष अदालत ने साल 2002 में नरोदा गांव में हुई हिंसा के मामले में चल रहे मुकदमे में सभी आरोपियों को बरी कर दिया। बरी होने वालों में गुजरात की पूर्व मंत्री और भाजपा नेता Maya Kodnani और बजरंग दल के बाबू बजरंगी भी शामिल हैं। Maya Kodnani पर गोधरा ट्रेन कांड में मारे गए कार सेवकों की मौत का बदला लेने के लिए नरोदा गांव में भीड़ का नेतृत्व कर उसे भड़काने का आरोप था। जिन छियासी आरोपियों के खिलाफ केस दर्ज किया गया था, उनमें से अब तक 18 लोगों की मौत हो चुकी है। Maya Kodnani वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे से 2007 तक नरोदा विधानसभा से विधायक और तत्कालीन मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी की कैबिनेट में मंत्री भी थी। वर्ष 2009 में सुप्रीम कोर्ट द्वारा नियुक्त विशेष टीम ने उन्हें गुजरात दंगों के मामले में गिरफ्तार किया और उन्हें मंत्री पद से इस्तीफा देना पड़ा। गिरफ्तारी के बाद कोडनानी के राजनीतिक जीवन का पतन हो गया। आज सड़सठ वर्ष की हो चुकी Maya Kodnani सभी आरोपों से बरी होने पर कहती हैं, आज सही मायने में सत्य की जीत हुई है। जीवन के 20 वर्ष तक ऐसे गंभीर आरोप ढोने के बाद अब बरी होने पर प्रश्न यह है कि जिस सत्य की आज जीत हुई है वह अब तक क्यों हार रहा था? आखिर इस सत्य को 20 वर्ष तक हराने का प्रयास किन लोगों ने किया? यह सवाल इसलिए भी आवश्यक है क्योंकि अभी पिछले वर्ष ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को सुप्रीम कोर्ट ने क्लीन चिट दी है। धीरे धीरे ही सही, पर उस ecosystem के लिए मुश्किलें आ रही हैं जिन्होंने गुजरात दंगों की पिच तैयार कर इसमें लंबे समय तक राजनीतिक बैटिंग की। वही ecosystem जिसने पर्दे के पीछे रहकर ऐसे गिरोहों को तैयार किया जिन्होंने न्यायिक प्रक्रिया का दुरुपयोग कर खतरनाक षड्यंत्र रचे। इन गिरोहों में एक नाम हमेशा प्रमुख रहेगा और वो है teesta setalvad. teesta setalvad ने गुजरात दंगों के बाद अपने एनजीओ के जरिए कानूनी मदद के नाम पर जैसे षड्यंत्र रचे, वैसा उदाहरण शायद ही कहीं और मिले। तीस्ता ने लोगों को झूठा गवाह बनाने से लेकर झूठे एफिडेविट और झूठी घटनाएं तक बनाई। कई मामलों में यह पाया कि बलात्कार और नृशंस हत्याओं की कहानियों को विश्वसनीय बनाने के लिए कैसी गवाही देनी है, यह भी teesta setalvad ने गवाहों को सिखाया था। यह वही teesta setalvad हैं जो कांग्रेस के शीर्ष नेताओं की गुड बुक में थी। कांग्रेस से इसकी निकटता का अनुमान इस बात से लगाया जा सकता है कि यूपीए के शासनकाल में मनमोहन सरकार को रिमोट कंट्रोल से चलाने के लिए सोनिया गांधी ने एनएसी बनाई थी और सीतलवाड़ को इस परिषद का सदस्य बनाया था। वहीं यूपीए शासन के समय सीतलवाड़ ने अपने पति के साथ मिलकर गुजरात दंगों को लेकर एजेंडा और विमर्श चलाने के नाम पर जो चंदे इकट्ठे किए थे, उनका एक बड़ा हिस्सा अपने व्यक्तिगत खर्च के लिए इस्तेमाल कर लिया था। अपने एनजीओ के माध्यम से उन्होंने करोड़ों रुपए जिस उद्देश्य के लिए इकट्ठा किए, उस पर कभी खर्च ही नहीं किया। वैसे इस विशाल ecosystem का हिस्सा सिर्फ ये एक नाम नहीं है। इस ecosystem में पार्टियां, मीडिया, एनजीओ सब शामिल थे।
संजीव भट्ट, आरबी श्री कुमार, राना अयूब, शबनम हाशमी, जावेद आनंद जैसे कई लोग थे जिन्होंने गुजरात दंगों को एक अवसर के रूप में भुनाया और उसके नाम पर एनजीओ और चंदे के धंधे को लगभग एक उद्योग बना डाला। और उद्देश्य एक ही था, राजनीतिक हितों की पूर्ति करना। पहले मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी को पद से हटाना, फिर उन्हें प्रधानमंत्री बनने से रोकना। ये बात हम आपको पहले भी बता चुके हैं कि जब नरेंद्र मोदी की कैबिनेट मंत्री Maya Kodnani को मार्च 2009 में मंत्री रहते हुए गिरफ्तार किया था तो उन्हें इस्तीफा देना पड़ा था। वर्ष 2012 में एक मामले में एसआईटी कोर्ट ने उन्हें उम्र कैद की सजा तक सुना दी थी। बाद में वर्ष 2018 में जाकर गुजरात हाई कोर्ट ने उन्हें निर्दोष करार दिया था। अब दूसरे मामले में भी Maya Kodnani बरी हो चुकी हैं। लेकिन प्रश्न यही है कि Maya Kodnani समेत अन्य आरोपियों ने लंबे वर्षों तक इस सफर को कैसे तय किया होगा? क्या कभी उनके मन में सवाल नहीं आया होगा कि कोर्ट ने उनके मुताबिक फैसला नहीं दिया है? वर्ष 2002 से तो सरकार उनकी ही पार्टी की थी और अभी भी है। अब तो केंद्र में लगभग नौ वर्ष पूरे हो चुके हैं। Maya Kodnani पर जिस समय भीड़ लेकर दंगे करने का आरोप लगाया गया, उस समय वे गुजरात विधानसभा में उपस्थित थी। उनके पास सीबीआई से लेकर न्यायालय सभी की आलोचना करने का आधार था, पर उन्होंने ऐसा कभी नहीं किया। न्यायपालिका के प्रति उनका विश्वास ही था जिसने उन्हें 21 वर्षों तक गुनाह न किए जाने के बावजूद गुनहगार का तमगा झेलने की शक्ति दी। लेकिन सभी मामलों में ऐसा क्यों नहीं दिखता? आज की राजनीति में अपनी इच्छा अनुसार फैसला न आने पर राजनीतिज्ञ तुरंत असहमति प्रकट करने में हिचकिचाते नहीं हैं। राहुल गांधी को ही देख लीजिए, जब से सूरत के सेशन कोर्ट ने उन्हें मानहानि के मामले में दो वर्ष की सजा सुनाई है, राहुल गांधी और पूरा इकोसिस्टम न्यायपालिका को अपने प्रतिद्वंदी के रूप में देखने लग गया है। फैसले के बाद जज को जहां गुजरात लॉबी का सदस्य और भ्रष्ट कहा गया, तो गुजरात कांग्रेस ने जज को अमित शाह का चेला बताते हुए लिखा, सूरत कोर्ट ने राहुल गांधी की अर्जी को खारिज कर दिया है, ये तो होना ही था, अमित शाह के चेले ने जो फैसला सुनाया है। राहुल गांधी इकोसिस्टम की इस प्रतिक्रिया की तुलना कीजिए Maya Kodnani के 21 वर्ष के मानसिक संघर्ष से। राहुल गांधी को तो जेल में एक रात भी नहीं गुजारनी पड़ी, फिर भी उनके लोगों को कोर्ट बायस्ड ही नजर आता है। अब इसी लाइन को दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल भी फॉलो कर रहे हैं। दरअसल भारतीय राजनीति में कुछ नेताओं की महत्वाकांक्षाएं इतनी बड़ी हैं कि वे कम समय में शॉर्टकट से देश के प्रधानमंत्री बनना चाहते हैं। इसके लिए वे साम दाम दंड भेद सब कुछ अपनाने के लिए तैयार हैं, फिर चाहे न्यायपालिका को भला बुरा क्यों न कहना पड़े। ऐसे में लोकतंत्र में उनका विश्वास कैसे माना जाए जब वे लोकतंत्र के अभिन्न अंग न्यायपालिका पर विश्वास करने के लिए तैयार नहीं हैं। बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए the pamphlet.